Hello everyone, welcome to Pariksha zone, शिक्षा से परीक्षा तक। आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल परीक्षा जोन में। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम इंग्लिश का टॉपिक Subject Verb Agreement पढ़ रहे हैं, ठीक है। आज इसकी क्लास टू है। लास्ट क्लास हमने की थी, उसमें हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे और कुछ कंसेप्ट्स को सीखा था। आज हम आगे के कंसेप्ट्स को सीखेंगे और फिर कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, जिससे कि आपको इंग्लिश सीखने में आसानी होगी। तो चलिए हम इस क्लास को शुरू करते हैं। तो आपको याद होगा कि मैंने लास्ट क्लास में छह रूल्स आपको बता दिए थे, तो आज हम सेवन नंबर से शुरू करने वाले हैं और देखते हैं आज टेन रूल्स के अप्रोक्स हम देखेंगे, फिर बचेगा वो नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट हो जाएगा चैप्टर, ठीक है। तो क्या कहता है ये देखिए, if subjects are joined with not, क्या कहता है कि नोट या बट का पेयर हो या बस ओनली नोट से जुड़ा हो सेंटेंस, तो उसमें जो वर्ब होगी ना वो किसके साथ होगी, सब्जेक्ट के साथ नहीं होगी, बट नोट वाली चीज के साथ होगी। देखो कैसे, देखो यहाँ पे पढ़ना, if subject are joined with not but और not, then the verb follows that subject which is not with the subject not, मतलब जो इस नोट के साथ नहीं है उसको फॉलो करेगी। देखो जैसे यही एग्जाम्पल है, not she but her friends are responsible, तो यहाँ पे शी तो सिंगुलर है और आया आर है, क्या ये सही है? तो ये सही है। इसमें नोट के साथ वाले से इसका कोई लेना देना नहीं है, इसका लेना देना है इससे जो बट के साथ है, ठीक है। या अगर ओनली नोट हो बट भी ना हो तो जो नोट के साथ होगा उससे कोई मतलब नहीं, जो बाद में होगा उससे मतलब है सारा हमें, ठीक है। तो हम इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सब्जेक्ट को यूज करेंगे, मतलब वर्ब को यूज करेंगे जो हमारा सब्जेक्ट होगा। अब यहाँ पे सब्जेक्ट फ्रेंड्स था, फ्रेंड्स क्या होते हैं, प्लुरल, एक फ्रेंड होता तो फ्रेंड होता, ठीक है। मैनी फ्रेंड्स मतलब फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स हो गया प्लुरल, और प्लुरल हो गया तो वर्ब कैसी आ जाएगी यहाँ पे, वो भी प्लुरल, तो आर यहाँ पे हम वर्ब को यूज करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं, अभी हम एक एग्जांपल देखेंगे और उसका रूल को समझेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको, लिख लेना कि जब भी हिंदी में नोट बट का पेयर या नोट यूज हो तो उसके साथ हम नोट के साथ वाले सब्जेक्ट को नहीं देखते हैं। चलें आगे, देखिए नेक्स्ट रूल क्या कहता है, अगर सब्जेक्ट हो जो सेंटर सेंटेंस का सब्जेक्ट ईच आइदर नाइदर के साथ शुरू हो, ईच आइदर नाइदर के साथ शुरू हो तो वो क्या लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा, ठीक है। जैसे I invited two guest but neither has came, ठीक है, देखो वही वाला वर्ड आ गया ना, नाइदर, ये रहा नाइदर, नाइदर आएगा तो वर्ब कैसी होगी, सिंगुलर। तो याद रखना ईच, आइदर, नाइदर, ये हमें ना सिंगुलर होने का भाव दिखाते हैं, तो इनसे हमें याद रखना है कि यहाँ पे सिंगुलर वर्ब यूज होगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा, नाइदर के साथ सिंगुलर वर्ब। जैसे ये देखिए, ही प्रपोज्ड बोथ दी गर्ल्स, देखो दो गर्ल्स की बात हो रही है, but either has responded, but either has responded, तो एक उसमें से एक ने रिप्लाई किया, तो एक की बात आ गई ना, किसने रिप्लाई किया, एक ने, तो हैज यूज होगा, ठीक है, क्योंकि हैज होती है वर्ब, वर्ब ने क्या किया, रिस्पॉन्ड किया, तो किसको, किसने किया रिस्पॉन्ड, लड़की ने, लड़की कैसी थी, सिंगुलर, एक ही ने रिस्पॉन्ड किया, इधर लग गया क्योंकि, तो इसलिए यहाँ पे हमारी सिंगुलर वर्ब आएगी। तो याद रख लेना, अगर आपको ऐसे रूल समझ में नहीं आते या कंसेप्ट नहीं बनते हैं, तो ईच, आइदर और नाइदर के साथ हमें हमेशा सिंगुलर वर्ब को यूज करना है। अब देखिए ninth number, each either neither तो वो था, अब each of, either of, neither of, every one of, one of, जब भी इनके बाद ऑफ लग जाए, each, either, neither, every one, one, इनके बाद ऑफ लग जाए, ठीक है, तो क्या होगा, जो नाउन और प्रोनाउन होगा वो तो हमेशा प्लुरल होगा, बट जो वर्ब होगी वो सिंगुलर होगी। कैसे, देखिए, each of the snakes, each of the snakes का मतलब क्या है कि कुछ स्नेक्स होंगे, ठीक है भाई, एक से ज़्यादा ही स्नेक्स होंगे ना, जब बात की जा रही है कि सांप जो होंगे वो एक से ज़्यादा होंगे। Each of the snakes is poisonous, अब पॉइजनस है कौन है भाई, सांप तो सारे ही पॉइजनस है ना, वो इनकी एक कलेक्टिव वो है, चाहे पचास सांप हो वो भी पॉइजनस है, एक सांप हो वो भी पॉइजनस है, ठीक है। तो each of the snakes is poisonous, ठीक है। कैसी यूज हुई हमारी यहाँ पे, स्नेक्स क्या है, प्लुरल नाउन है, ठीक है, क्लियर। अगला सेंटेंस देखिए वन ऑफ के साथ, one of them has topped in exam. भाई टॉप तो एक ही ने किया है, देम क्यों लिया हमने, क्योंकि बहुत सारों में से किसी एक ने किया है ना, तो वन ऑफ वन थोड़ी लिख देंगे, सिंगुलर थोड़ी कर देंगे, one of he, one of her, ऐसे थोड़ी हो जाएगा, वन ऑफ देम ही होगा वो, क्लियर, क्योंकि देम एक से ज़्यादा के लिए यूज होता है, प्लुरल है, तो वहां पे आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी। One of them has topped in the exam. और एग्जाम्पल देखिए, इस वाले में एरर बताइए मेरे को आप। The professor asked the student if every one of them were ready to go for a picnic of the coming Sunday, no error. अब ध्यान से देखो, जैसे तुम्हें ये वर्ड दिखे every one of, each of, either of, neither of, one of, कुछ भी हो, मतलब इस टाइप के वर्ड जिसमें ऑफ लगा हो, ठीक है, तो उसके बाद सिंगुलर वर्ब आनी थी और तुमने देख ली वर्ब आ गई प्लुरल, तो वर्ब क्या, वर्ब क्या होता है, प्लुरल, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, चेंज करके इसको वाज कर देंगे, वाज, ठीक है। चले आगे, क्लियर हो गया इतना।
तो आपको चार रूल ये क्लियर हो गए होंगे। एरर भी कराऊंगा अभी, इनके एरर भी है हमारे पास। ये देखिए, if the subject of sentence is everybody, somebody, nobody, anybody, someone, no one, note करो इनको सबको, everyone, anyone, everything, something, nothing, anything, मतलब इस टाइप के वर्ड, ठीक है। इन्हीं वर्ड्स में से मोस्टली आ जाएगा क्वेश्चन, इससे बाहर नहीं होता, फिर भी ईटीसी लगा है तो आपको पता चल जाएगा, पहचान लोगे। इनके साथ हमेशा वर्ब को सिंगुलर लेके चलना है। अब सिंगुलर क्यों लेके चलना है? मैं बोलूं everybody knows that the sun is a star, someone among his friends like partying. देखो इस वाले में तो तुम्हें लगेगा सन की बात हुई तो सन के लिए इज आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। एवरीबडी नोज, ये भी तो सिंगुलर वर्ब है, नोज भी तो एक सिंगुलर वर्ब है। तो जैसे ही एवरीबडी आया तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब, एवरीबडी से क्या दिया भाव, सब एक एक ने, एवरीबडी, ठीक है, तो एक एक का भाव आया तो इसलिए नोज यूज हो गया, सिंगुलर वर्ब। ऐसे देखिए इसमें someone among his friends, friends क्या है, प्लुरल, लाइक्स क्या है, सिंगुलर, ठीक है। जब भी नाउन या प्रोनाउन में एस या ई एस लगाएं तो वो प्लुरल हो जाता है, और वर्ब में एस या ई एस लगाएं तो वो सिंगुलर हो जाती है, ध्यान रखना, ठीक है। ये तुम्हें बहुत कंफ्यूजन होती होगी। जब भी, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, जब भी नाउन या प्रोनाउन में एस या ई एस जोड़ा जाए तो वो प्लुरल हो जाएगा, ठीक है, और वर्ब में एस या ई एस जोड़ा जाए तो वो सिंगुलर हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे समवन था, समवन के लिए यूज हुई है ये वर्ब लाइक्स, ठीक है। तो लाइक्स क्यों आई, समवन के लिए आई, और समवन के लिए हम हमेशा समवन, किसी एक की बात हो रही है ना, समवन, वन आ रहा है ना इसमें, सम वन, ठीक है, तो किसी एक बंदे की बात हो रही है तो इसलिए यहाँ पे सिंगुलर वर्ब आई। चलें आगे, ये वाला रूल भी क्लियर हो गया होगा अब तो। ये वाला रूल देखिए, अगर many, both, few, a few use हो तो इनके साथ वर्ब प्लुरल होगी। अब आप खुद सोच के देखिए, मैनी, मैनी का मतलब क्या होता है, बहुत सारे, तो प्लुरल हो गई वैसी बात। बोथ, बोथ भी मतलब एक से ज्यादा, दो की बात हो रही है, ठीक है। फ्यू, फ्यू एक अनकाउंटेबल चीज है, तो फ्यू के लिए भी क्या हो जाएगा भाई, फ्यू बोल दिया मैंने, फ्यू लीटर ऑफ मिल्क, तो कितना लीटर, तो प्लुरल हो गया ना। अ फ्यू ये भी मतलब एक स्मॉल क्वांटिटी के लिए होता है बट प्लुरल होता है, ठीक है। तो ऐसे देखिए एग्जांपल देखिए, both are beautiful and charming, तो ब्यूटीफुल कौन है, दोनों, और चार्मिंग भी कौन है, दोनों, तो वर्ब भी किसके हिसाब से यूज होगी, उन दोनों के हिसाब से। तो वर्ब कैसे यूज कर ली हमने, प्लुरल, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए कि many, both, few, a few के साथ जो वर्ब यूज होती है वो हमेशा प्लुरल यूज होगी, ठीक है।
आपको ये जो भी जितना भी टाइप कंटेंट है ये आपको सारा मिल जाएगा, इसके लिए आप टेंशन मत करना। पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप में मिलेगी, जितने भी आपको रूल्स वगैरह भी नोट करने अभी कर लो। Telegram ग्रुप में पूरी पीडीएफ दे दूंगा मैं, पिछली क्लास की भी दे दी गई है, इसकी भी दे दी जाएगी। अगर नहीं मिली होगी आपको तो एक बार मैसेज कर देना ग्रुप में, आपको बता दिया जाएगा कौन सी प्रेजेंटेशन है वो, ठीक है। पीपीटी आपको मिल जाएगी पीडीएफ फॉर्म में, आप उसको एक्सेस कर पाओगे, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। चलें आगे, ये रहा after, both of, a few of, few of, many of, etc. The noun or pronoun is plural which is followed by a plural verb. अब देखो पीछे तो क्या था, both, many, few, a few. अब जब उनके साथ ऑफ लग जाए, देखो ऐसे पीछे पड़ा था ना एक एवरीबडी समबडी ऐसे करके, देखो यहाँ पे देखिए ये, ये वाला देखिए, हाँ ये ईच आइदर नाइदर पढ़ा था, फिर each of either of neither of पढ़ा, ऐसे ये हमने पढ़ लिया अब एवरीबडी ये वाला many both few a few. अब ऐसे इसका पढ़ेंगे both of, a few of, few of, many of. तो अब जब भी ऑफ लग जाए ना तो हमेशा ये याद रखना कि जो हमारा सब्जेक्ट मतलब नाउन या प्रोनाउन जो सब्जेक्ट होगा वो हमेशा प्लुरल होगा, ठीक है, और जो वर्ब होगी वो भी प्लुरल होगी इस केस में। और पीछे जो था, क्योंकि प्लुरल क्यों होगी इसमें वर्ब, क्योंकि बोथ वाले केस देखो ऑफ ऑफ की लगने की वजह से तो हमारा सब्जेक्ट प्लुरल हो गया, और बोथ फ्यू फ्यू मैनी के साथ तो आपको पता ही है जो वर्ब लगती है वो प्लुरल ही लगती है। बट पीछे ऐसा नहीं था, देखो पीछे का दिखाता हूँ जिससे क्लैरिफिकेशन हो आपको। यहाँ पे देखिए इसमें, इसमें इन्होंने सिंगुलर वर्ब बोली है ना इन वर्ड्स के लिए। अब नेक्स्ट देखना, इसमें देखिए each of, either of, neither of, every one of के साथ नाउन और प्रोनाउन को प्लुरल रखा, तो मतलब जैसे ही ऑफ लगा तो प्लुरल हो गया, बट वर्ब सिंगुलर, क्योंकि इन वर्ड्स के साथ सिंगुलर वर्ब यूज होनी थी। क्लियर है ना इतनी बात? तो इन वर्ड के साथ सिंगुलर वर्ब हमारी यूज होनी थी, इसलिए हमने सिंगुलर लिया। बट वहां पे देखिए अब यहाँ पे पहले ही प्लुरल वर्ब यूज हो रही है, देखो प्लुरल वर्ब इन वर्ड्स के साथ, ठीक है। तो अब अगले पेज पे देखो, ये देखो बोथ फ्यू अ फ्यू, अब इसमें वर्ब तो प्लुरल होगी होगी, प्रोनाउन प्लुरल हो जाएगा क्योंकि ऑफ लग गया। तो देखिए many of the visitors are European, अगर यहाँ मैनी विजिटर्स, मैनी विजिटर करते हैं हम, विजिटर्स नहीं करते, मैनी होता तो विजिटर करते, मैनी विजिटर्स भी कर देते, कोई गलत नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे ऐसा कोई वो नहीं था, हमें वहाँ पे बस वर्ब का ध्यान रखना था। बट यहाँ पे हमें सब्जेक्ट का ध्यान खासकर रखना है जब ऑफ लग जाए, ठीक है। Many of the visitors are European, ठीक है, तो आर किसके लिए यूज हुआ है, इस मैनी ऑफ के हिसाब से यूज हुआ है। और अगर मैनी ऑफ के साथ वर्ब प्लुरल आएगी तो यहाँ पे इसमें ये भी प्लुरल हो गया।
अब आगे देखिए, ये देखिए, अब मैनी का और रूल देख लेते हैं। Many, a great many, a good many, ETC, इस टाइप के वर्ड्स के लिए। तो जो नाउन होगा इन सब वर्ड्स के लिए हमेशा प्लुरल यूज होने वाला है और जो प्लुरल वर्ब को यूज करेगा। तो आप ना इसी को इसी रूल के साथ कंबाइन कर सकते हो, इस वाले के साथ, बोथ ऑफ, फ्यू ऑफ वाले के साथ ही, ठीक है, क्योंकि दोनों में सेम ही काम करना है। तो अब ये वर्ड आ जाए many, a great many, a good many, ऐसे वर्ड, ठीक है, मैनी जिनमें लगाओ ध्यान रखना, तो नाउन भी प्लुरल होगा, मतलब जो नाउन है वो प्लुरल होगा और जो वर्ब फॉलो करेगी उसको वो भी प्लुरल होगी। जैसे देखिए, a great many girls are swimming in the pool, great many था तो गर्ल्स आया प्लुरल और फिर ये आर भी प्लुरल आ गया, ठीक है। बट अब यहाँ पे एक एक्स, क्या कहते हैं हम यहाँ पे हमारी एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या है, जब ए मैनी ना होके मैनी ए हो जाए, मैनी ए, अभी एक एग्जांपल दिखाऊंगा, तो बोथ नाउन और वर्ब क्या हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी। देखो इसका एक एग्जांपल देखते हैं, जैसे many a song is soothing, many a song is soothing, तो मैनी ए के साथ क्या है, सॉन्ग सिंगुलर है, सॉन्ग्स होता तो प्लुरल हो जाता, इज क्या है, वर्ब है, सिंगुलर वर्ब है, सूथिंग, ठीक है, क्लियर इतना। देखो इसका एक एग्जाम्पल भी होगा हमारे पास, ये देखिए, many a man have succumbed to this temptation. देखो मैन है, ठीक है, सिंगुलर है, एम ए एन है, हैव नहीं आएगा ना, हैज आएगा, फिर क्या आना चाहिए यहाँ पे, हैज आएगा हमारा। तो many a man has succumbed to this temptation, तो हमें पता है मैनी ए के साथ हमेशा सिंगुलर यूज होगी दोनों चीजें, ये इसकी एक्सेप्शन थी रूल की। तो ये आपके लिए क्वेश्चन मैंने करा दिया, अभी आगे करेंगे क्वेश्चन, अभी रूल देख लेते हैं और दो रूल बचे हमारे, ये वाला हो गया। आगे देखिए अब, after a number of, a large number of, ऐसे वर्ड यूज हो, a number of, a large number of, जैसे कहते हैं ना मैं large number of students have taken the test, तो वही वाला है ये। अब यहाँ पे अगर ए नंबर ऑफ या ए लार्ज नंबर ऑफ हो तो उसके साथ आने वाली नाउन हमेशा क्या होगी, प्लुरल, उसके साथ आने वाली नाउन हमेशा प्लुरल होगी। अब की बार ना मैं इसको इसीलिए यहाँ पे पीडीएफ फॉर्म में बना लेता हूँ कि लिखने का टाइम हमारा बच जाता है, नहीं तो मेरे को ये सारी बातें लिखनी पड़ती, ठीक है। और जो किसके द्वारा फॉलो की जाएगी, एक प्लुरल वर्ब के द्वारा उसको फॉलो किया जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल्स की बात करें, a number of students have taken the test, have आ गया। अब देखो, अब ये सही है हमारा यहाँ पे, कैसे, अब मैंने आपको क्या बताया, नंबर ऑफ के साथ नाउन क्या आएगा, प्लुरल, और वर्ब भी क्या आएगी, प्लुरल। जब भी a number of, a number of मतलब ना एक ग्रुप की बात हो जाती है, ध्यान से देखो, a number of people, a number of students, तो एक ग्रुप है की बात हो गई वहां पे, ठीक है, लार्ज नंबर ऑफ कुछ भी हो, ठीक है, तो एक ग्रुप की बात हो जाती है जिसकी वजह से हमें याद रखना है कि प्लुरल वर्ब और प्लुरल नाउन आएगा। बट, बट इसमें एक एक्सेप्शन है, इसमें क्या है, एक एक्सेप्शन है जो आपको ध्यान से समझना है। जैसी ए नंबर ऑफ की जगह यहां पे हो जाए द नंबर ऑफ, द नंबर ऑफ, बस आर्टिकल चेंज किया, एक ही जगह क्या लगा दिया, द, द नंबर ऑफ। तो जो इसमें नाउन है उससे कोई मतलब नहीं है, प्लुरल हो सिंगुलर हो कोई दिक्कत नहीं, बट वर्ब इसमें हमेशा फिर सिंगुलर हो जाएगी। द लगते ही वर्ब सिंगुलर। जैसे देख, the number of low floor buses is increasing in Delhi. Buses क्या है हमारा, प्लुरल है, बट फिर भी इज क्या है हमारा, सिंगुलर। द नंबर ऑफ है, ठीक है, इसलिए नंबर ऑफ द नंबर ऑफ लगने से एक वो काउंटेबल हो गया, ठीक है, बट ए नंबर ऑफ लगने से वो मैंने एक ग्रुप का भाव दे रहा था वहां पे। लास्ट रूल देख लेते हैं आज की क्लास का, फिर हमारे लगभग सात आठ रूल और बचेंगे, वो नेक्स्ट क्लास में हो जाएंगे और फिर हमारा ये वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। फिर देखेंगे अगर लास्ट क्लास में टाइम बचेगा तो इसके कुछ क्वेश्चंस और प्रैक्टिस करेंगे, नहीं तो एक अलग से पूरा प्रैक्टिस सेशन लेंगे इसका, जिसमें तुम्हारा पूरा हो जाएगा ये। फिर उसके बाद आपको मैं पचास से पचपन क्वेश्चन की पीडीएफ दूंगा, एक तो क्लास में कराए हुए और प्लस एक्स्ट्रा प्रैक्टिस सीट दूंगा एक पचास से पचपन क्वेश्चंस की, ठीक है। तो अब आपको Telegram ग्रुप में मिल जाएगी। देखिए आफ्टर, अब ये ये वर्ड्स आ गए, some, some of, all, all of, enough, most, most of, a great deal of, lots of, a lot of, plenty of, ये प्लेंटी ऑफ है, P L E N T Y, ठीक है, प्लेंटी ऑफ है, कट गया उधर। इस टाइप के वर्ड हो, यूज हो और ये काउंटेबल नाउन हो, ठीक है। जैसे अभी एग्जांपल बताऊंगा, अगर ये काउंटेबल, काउंटेबल क्या होते हैं, जो गिन सके जिनको हम, तो ये हमेशा क्या होगा, प्लुरल होगा, जो इसकी, अ, नाउन होगा वो प्लुरल होगा और वर्ब भी हमारी प्लुरल होगी, ठीक है। देखो कैसे, all man, M A N नहीं है, एम ई एन है, मतलब प्लुरल है। आर, आर क्या होती है, प्लुरल वर्ब होती है हमारी। Mortal, all man are mortal, ठीक है, ये समझ आया। अब नेक्स्ट एग्जांपल देखो, lots of actors, lots of use हुआ, एक्टर्स यूज हुआ, वर तो यूज होना ही था क्योंकि लोट्स ऑफ के साथ हमारी प्लुरल वर्ब आएगी और प्लुरल नाउन आएगा, तो दोनों प्लुरल हो गए। Were present in the show. तो ये बात होगी कंसेप्ट की। अब इन कंसेप्ट्स को कुछ क्वेश्चंस पे लगा के देखते हैं। अब आपको बताना है, बताइए, ये रहा एक। अब मैं दस सेकंड रुका करूंगा जब तक आप आंसर सोचिए और कमेंट कीजिए।
देखो ईच ऑफ, मैं पहचानना सिखाऊँगा, ईच ऑफ आया, ऑफ जब भी लग जाए तो हमें पता है ऑफ के साथ क्या यूज होता है, प्लुरल नाउन, ठीक है, क्लियर। तो ये लाइन सही होगी, each of the student in the computer class. अब ईच वर्ड है, अभी मैं रूल भी दिखाऊँगा, हमने शायद ये आज ही कराया है। देखिए ये देखिए अभी आएगा यहाँ पे, हाँ ये रहा। ईच ऑफ के साथ आने वाली वर्ब सिंगुलर होती है, ठीक है, और नाउन प्लुरल होता है। अब चले आगे वापस क्वेश्चन पे हम अपने। ईच ऑफ के साथ आने वाला नाउन प्लुरल है और वर्ब देखिए अब क्या है वर्ब, यहाँ पे क्या लगा रखी है, हैज। तो इस क्वेश्चन में कोई एरर है भाई? ईच ऑफ के साथ तो नाउन वर्ब तो सिंगुलर ही आनी थी, तो इस क्वेश्चन में नो एरर। यहाँ पे वैसे शायद हैव दिया हुआ था, उसको हैज में चेंज करना था, ये टाइपिंग में ही हैज कर दिया डायरेक्टली, ठीक है, क्लियर। ये वन है, ओ एन ई वन है, वन है, ये क्वेश्चन छोड़ो, आई भी हो सकता है। चलिए next, in Delhi my brother in law with his wife were present at function. देखो फंक्शन में कहाँ प्रेजेंट थे, दिल्ली में, ठीक है। तो यहाँ पे अभी ये कंसेप्ट मैंने आपको पढ़ाया नहीं है, पहले पढ़ा दिया फर्स्ट क्लास में। तो यहाँ पे हमारा जो सब्जेक्ट बनेगा वो माय ब्रदर इन लॉ बनेगा, ठीक है। तो my brother in law was, ठीक है, क्लियर, इसका एरर पता चल गया। देखिए अब a hot and cold spring बताना है, ये, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। सोचना ना आए समझ में, Telegram ग्रुप में सेम लाइन लिख देना, इतना तो लिख सकते हो आप, फिर वहाँ पे सब डिस्कस कर लेंगे इसको, ठीक है। चलें आगे। ये देखिए either of, either of, of लगाया तो ठीक है, ये तो रोड्स आएगा, ठीक है। मैं रूल भी दिखाऊँगा आपको पीछे ले जाके। अभी ईच ऑफ में देखा था ना, वर्ब क्या आनी थी, सिंगुलर, तो लीड्स क्या, लीड क्या हो गया, प्लुरल, कहाँ गया ये रहा, लीड क्या हो गया, प्लुरल, तो इसको क्या कर देंगे हम, लीड्स, ठीक है। तो यहाँ पे लीड्स कर लो, इसका एरर सही हो जाएगा। फिर one of my desires are to become a doctor. अब खुद सोचो, वन ऑफ, कुछ वन ऑफ का मतलब हो गया कि कुछ में से एक, मेरी कुछ डिजायर्स थी उनमें से एक, तो अब देखना, ठीक है, वन ऑफ लगता है तो यहाँ पे प्लुरल नाउन आता है, ठीक है, ऑफ के हिसाब से प्लुरल आ गया, बट वन के हिसाब से यहाँ पे सिंगुलर वर्ब आनी थी, तो आर की जगह क्या हो जाएगा अपना, इज हो जाएगा, ठीक है। वन ऑफ के साथ क्या आता है भाई, कुछ डिजायर्स में से एक की बात हो रही है कि मेरी एक डिजायर थी कि मैं डॉक्टर भी बनूं, तो आर की जगह क्या आ गया, इज। क्लियर।
देखिए अभी, the whole block of flats including two shops were destroyed in fire. क्या कह रहा है? The whole block of flats including two shops, ठीक है, वर डिस्ट्रॉयड इन फायर। अब देखना क्या है, जो ये शॉप है ना इसी के फ्लैट्स के ब्लॉक के अंदर ही है, और बात किसकी हो रही है, एक ब्लॉक की बात हो रही है, होल ब्लॉक ऑफ फ्लैट्स। तो ब्लॉक क्या एक ग्रुप है, ठीक है, तो ब्लॉक है, ग्रुप है, बट एक सिंगुलर है, एक ही ब्लॉक है। तो ब्लॉक के हिसाब से यहाँ पे वर्ब जो आएगी वो सिंगुलर आएगी, तो वार कटेगा और वाज आएगा, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं अच्छे से, वाज आएगा, ठीक है, क्लियर। चले आगे। अब ये देखिए, the sum and substance of his poem are as follow. देखो एक चीज सिखाई थी पुरानी, मतलब पहली क्लास का क्वेश्चन है, द सम एंड सब्सटेंस। देखो जब भी दा एक के साथ लगे तो मतलब क्या है, एक ही के बारे में बात हो रही है, सम और सब्सटेंस एक ही चीज है, ठीक है। जैसे मैंने बोला था ना the secretary and principal, last class देखना, तो सेक्रेटरी और प्रिंसिपल एक ही इंसान है। अगर बोलते the secretary and the principal तो क्या होता, वो दो इंसानों की बात करता, बट यहाँ पे जो बात हो रही है वो इसकी एक की बात हो रही है, ठीक है। इसमें ना वैसे फेशियल एक्सप्रेशन भी मैटर करते हैं टीचर के, जो कि अभी आपको दिखने रहे हैं कुछ टेक्निकल एरर की वजह से। ट्राई करते हैं बहुत जल्दी कैमरा ऑन होगा। The sum and substance of his poem are as follow. तो sum and substance of his poem are as follow, जो सम और सब्सटेंस है उसकी पोएम का वो किस तरीके से फॉलो कर रहा है, यहाँ पे गलत है। आर कैसे आ जाएगा, इज आएगा ना, अभी आपको समझ आया। The sum and substance of his poem is as follows, ये इसका सही सेंटेंस होगा। नाइदर ऑफ का कंसेप्ट आ गया, देखो क्या हो जाएगा बताओ, ये भी आपके लिए होमवर्क, ठीक है, करना। नाइदर ऑफ का एक क्वेश्चन मेरे पास बहुत है। ये वाला देखिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, the strain of all the difficulties. ये फर्स्ट क्लास के भी कुछ क्वेश्चंस हैं, क्योंकि फिर पहला पढ़ा हुआ भूल ना जाए तो उसकी प्रैक्टिस करनी भी जरूरी है। देखिए the strain of all the difficulties, vexations and vexations and anxieties were more than he could, could है ये, कुड नहीं है, कुड है, सी ओ यू एल डी, ठीक है, कुड बीट। अब देखो बात किसकी हो रही है यहाँ पे, स्ट्रेन की बात हो रही है, ना कि इन चीजों की, इन चीजों की स्ट्रेन की बात हो रही है। जैसे एक क्वालिटी हो गई एक तरीके की, तो यहाँ पे स्ट्रेन हमारा मेन सब्जेक्ट है, तो स्ट्रेन के अकॉर्डिंग क्या आएगी हमारी यहाँ पे, वर्ब आएगी। तो स्ट्रेन क्या है, सिंगुलर, तो वर्ब क्या है, प्लूरल, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वास। बताओ इतने छोटे छोटे एरर हैं जिनको हम पहचान नहीं पाते क्योंकि ये टॉपिक बहुत कम पढ़ते हैं बच्चे, ठीक है, और बेसिक नॉलेज पे आइए, एक मिनट रुकना, हम्म, ये वाला कीजिए, एवरीवन का तो आज ही पढ़ाया मैंने।
Everyone it must be admitted has their ups and down. देखो दिखाता हूं मैं आपको, एवरीवन का देखना है ना हमें। देखिए ये रहा, इसमें एवरीवन वर्ड है, ये रहा। एवरीवन के साथ क्या आएगी, वर्ब हमेशा सिंगुलर आएगी, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। तो चलिए देखो, एवरीवन वर्ब सिंगुलर, बट इसमें एरर कुछ और है। ये तो चीज सही कर दी, एवरीवन क्या है, वर्ब सिंगुलर है, तो एवरीवन भी क्या हो गया, सिंगुलर। मतलब एवरीवन सिंगुलर होगा जब भी तो वर्ब सिंगुलर लगाई है ना हमने। अगर एवरीवन सिंगुलर है तो ये देयर कैसे आ गया यहाँ पे, तो ये देयर को हटा के हिज कर दो। Everyone it must be admitted has his ups and downs, कि भाई एक बंदे की बात हो रही है ना, उसी की लाइफ में तो अप्स एंड डाउन होंगे। देयर क्या, देयर कोई मैनी पर्सन की बात थोड़ी हो रही है जो उनकी लाइफ के अप एंड डाउन को हम काउंट करेंगे। अगर यहाँ पे एवरीवन ऑफ हो जाता, यहाँ पे हैव हो जाता तो देयर सही था, ठीक है। तो गलती इसमें ये थी, नई चीज भी सिखाऊंगा आपको। अब ये देखिए, इसमें टाइपिंग एरर है काफी, इसको छोड़िए, इसको देख लेते हैं, ये आपने पढ़ा भी आज। नाइदर ऑफ, ऑफ के साथ ठीक है भाई, प्लुरल आ गया देम, ऑफ के बाद प्लुरल देम आ गया। सेंट सही है, सिंगुलर है, ठीक है, आइदर नाइदर के साथ। बट फिर वही पीछे जो अभी एरर कराया देयर, देयर नहीं आएगा, ठीक है, क्लियर। चलिए ठीक है, तो thank you very much. Session को Share कीजिएगा, क्वेश्चन नाइन को नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे हम। ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को Share करना। Thank you very much. Like कर दो, Share कर दो, Subscribe कर दो सभी।